दोस्तो जैसे जैसे शारुखान की फिलिम पठान और सुपर स्टार प्रबास की फिलिम आदी पुरुष की रिलिज डेट नजदिक आ रही है वैसे माहुल कुछ बदलता जा रहा है साउथ की स्टार प्रबास की फिल्म आगले साल यानि की 12 जनवरी को रिलीज होने वाली है वही शारुखान की फिल्म पठान 25 जनवरी को रिलीज होने वाली है इन दोनों मोवीज में 13 दिनों का फासला है लेकिन फिर भी फिल्म मेकर्स को इन दोनों मुवीज को लेकर चिंता हो रही है वही पटान की अगर बात करे तो इस फिल्म के मेकर्स ने पहले ही साप कह दिया है कि सामने कोई भी मोवी आये वो इस फिल्म को उसी डेट पर रिलीज करना चाहेंगे और फ्लिम बिया पूरी तरीकी से बन चुकी है और रिलीज के लिए एकदम तयार है लेकिन बॉलियूट की गलियारों में से एक हलकी हलकी खबर आई थी कि आदिपुरुष मोवी की वज़े से फ्लिम में कस रिलीज डेट पर थोड़ा सोच रहे थे लेकिन यसर के ने रिलीज डेट चेंज करने से साफ मना कर दिया है इस खबर में कितनी सचाई है ये तो मैं नहीं जानता लेकिन मुझे लगता है कि इन दोनों मोवी में बहुत दिनों का गैप है तो इससे पठान को कोई ज्यादा नुकसान नहीं होगा लेकिन अगर केज जेफ टुझे इसी प्रबास की मुवी आदिपुरुष चल परती है तो शायद इस मुवी से पठान को नुकसान हो सकता है क्योंकि केज जेफ चेप्टर टो ने बॉलिवट के बड़े-बड़े स्टार्स की मुवी को फ्लॉफ करा दिया वही आदिपुरुष के मेकर्स भी पठान की वज़े से काफे चिंता में है क्योंकि पहले से ही प्रबास की पैन इंडेक की पिछली दो फिल्म में बॉक्स आविस पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई वही दूसरी और 13 दिनों के गैप में प्रबास की मुवी आदिपुरुष के सामने शारुखान की मुवी पठान रिलीज होने वाली है और इस वक्त जिस तरह से पठान मुवी का बज़ बना हुआ है और इससे यही लग रहा है कि यह मुवी बॉक्स आविस पर एक नया रेकॉर्ड सेट करने वाली है और कुछ दिनों से प्रबास और इसर के फैंस यह कमेंट करके पूछ रहे है कि भाई आदी पुरुष के सामने पठान आएगी तो इससे आदी पुरुष को बॉक्स आविस पर कोई नुकसान तो नहीं होगा ना भाई दूसरी वर इसर के फैंस का भी यही सवाल था तो भाई इसके बारे में तो यह मुवी रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा अच्छा होगा तो दोनों ही चलेगे वही कंटेंट अगर अच्छा नहीं होगा तो दोनों ही मुवी बॉक्स आविस पर ओंधे मोगिरेगी वैसे आप इन दोनों मुवी में से कौन सी मुवी देखने के लिए जाने वाले हो कमेंट करके जरूर बताना बाकि और भी ज्यादा इसे अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें